नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हम द इंडियन एक्सप्रेस में पब्लिश दो आर्टिकल पर चर्चा करेंगे। इसमें पहला आर्टिकल जिसका शीर्षक है how to unscramble farm mess, इस पर चर्चा करने वाले हैं, और दूसरा आर्टिकल जिसका शीर्षक है द इनसिक्योर वर्कर, इस पर चर्चा करने वाले हैं। तो बढ़ते हैं अपने पहले आर्टिकल की ओर जिसका शीर्षक है how to unscramble farm mess, और यह आर्टिकल जीएस पेपर टू में शामिल विषय सरकारी नीतियों और विभिन्न क्षेत्रों में विकास के लिए हस्तक्षेप के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस आर्टिकल का आधार है विधि निर्माण की प्रक्रिया। अब हमें यह पता है कि कृषकों का विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है, जिसके कारण न केवल आर्थिक नुकसान हो रहे हैं बल्कि दिल्ली के आसपास सामान्य जीवन भी प्रभावित हो रहा है। अब ऐसी बात कही जा रही है कि यह जो कृषक विरोध प्रदर्शन हो रहा है, या यूं कहें कि कृषकों के द्वारा जो विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, उन तीन नए कृषक कानूनों का उसको रोका जा सकता था। वह कैसे? वह इस प्रकार से कि संसद के द्वारा उन संसदीय प्रक्रियाओं का पालन किया जाता जिसके द्वारा कानूनों का निर्माण किया जा रहा था। और इस कृषक प्रदर्शन ने यह सीख दी है कि संसदीय प्रक्रिया का पालन करना महत्वपूर्ण है, न केवल सैद्धांतिक रूप से बल्कि व्यवहारिक रूप से भी। अब अगर हम नए कृषक कानून की प्रकृति की समीक्षा करें तो देखिए, यह बात सच है कि अभी तक ऐसा कोई भी प्रमाण नहीं मिला है जिससे हम यह कह सकें कि दीर्घकाल में किसानों को इन तीन नए कृषि कानूनों से नुकसान होगा। और यह बात की मिनिमम सपोर्ट प्राइस का लिखित रूप में इसका आश्वासन सरकार किसानों को दें, यह भी उचित नहीं लगता है। यह इसलिए उचित नहीं लगता है क्योंकि जब से मिनिमम सपोर्ट प्राइस को प्रारंभ किया गया है तब से लेकर अब तक किसी भी कानूनी किताब में एमएसपी का जिक्र नहीं है। एमएसपी देना सरकार की राजनीतिक बाध्यता है, ना कि कानूनी बाध्यता, क्योंकि अगर सरकार की यह कानूनी बाध्यता होती तो फिर 23 फसलों के लिए घोषित किए जाने वाले एमएसपी का लाभ मुख्य रूप से धान और गेहूं तक ही क्यों सीमित होता। और इन सब के बीच एक महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि उन्नीस सौ की नई आर्थिक नीति ने इस बात को तो स्थापित कर दिया है कि बाजार शक्ति मतलब मांग और पूर्ति को आप लंबे समय तक नकार नहीं सकते हैं, चाहे आर्थिक क्रियाकलाप किसी भी क्षेत्र से संबंधित हो। अब जरा हम 1991 से पूर्व की आर्थिक नीति पर गौर करते हैं। हमें यह पता है कि 1991 से पूर्व एकाधिकार को रोकने और आर्थिक विकास से संबंधित नीतियां मौजूद थी। एकाधिकार को रोकने के लिए monopolies and restrictive trade practices जैसे एक्ट थे और आर्थिक विकास से संबंधित कई नीतियों का निर्माण सरकार ने समय समय पर किया था। परंतु इसके क्या परिणाम हुए? परिणाम यह हुआ कि पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस का एकाधिकार स्थापित हुआ, परंतु 1991 से पूर्व जितने पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस या सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम मौजूद थे उसमें ज्यादातर घाटे में चल रहे थे। ज्यादातर पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस प्रतिस्पर्धा करने की स्थिति में नहीं थे या उनके उत्पाद वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धा करने की स्थिति में नहीं थे और लगभग सभी पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस में भ्रष्टाचार चरम पर था। अगर हम बात करें आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 की, तो प्रथम 30 वर्षों में सीमेंट और स्टील जैसे उत्पाद की बिक्री पर सरकार ने नियंत्रण लगाया था। उद्देश्य क्या था? उद्देश्य अच्छे थे कि इन वस्तुओं की उचित मूल्य पर उपलब्धता को बनाए रखना, लेकिन परिणाम क्या हुआ? तो हमेशा बाजार में इन उत्पादों की उपलब्धता कम रही, इनसे संबंधित काला बाजारी काफी ज्यादा रही और व्यापक भ्रष्टाचार इनके उत्पादन और बिक्री में देखा गया। देखिए, नया कानून जिससे देश को लाभ हो, तो यह जरूरी है कि इस प्रकार के प्रत्येक नए कानून के लिए इसके लाभ का प्रदर्शन चर्चा और वाद विवाद के द्वारा हो। साथ ही वर्तमान कानून, मतलब कि जिसके स्थान पर नया कानून आने वाला है, तो वर्तमान कानून की निरंतरता के हानिकारक आर्थिक प्रभाव, अगर वह कानून अर्थव्यवस्था से संबंधित है तो वर्तमान कानून की निरंतरता, मतलब यह कि यह अगर लगातार बना रहता है तो फिर इसके हानिकारक आर्थिक प्रभाव का साक्ष्य भी प्रस्तुत किया जाना चाहिए। अगर हम नए कृषि कानून की बात करें जो वर्तमान कृषि उत्पाद बिक्री प्रणाली के स्थान पर नई प्रणाली को स्थापित करना चाहता है, तो होना तो यह चाहिए था कि इस नए कृषि कानून को सेलेक्ट कमेटी के पास भेजना था। अगर सेलेक्ट कमेटी की बात करें तो हमें यह पता है कि विशेष विधेयक की जांच के लिए इसका गठन किया जाता है।
परंतु सरकार ने क्या किया? सरकार ने कृषि विधेयक को 20 सितंबर, यहां पर तिथि का उल्लेख इसलिए किया जा रहा है क्योंकि 20 सितंबर को रविवार का दिन था, तो 20 सितंबर को इसे ध्वनि मत से पारित कर दिया, जबकि विपक्ष ने इस पर मत विभाजन का आग्रह किया था, पर विपक्षी दलों के चर्चा प्रस्ताव को सरकार के द्वारा ठुकरा दिया गया। हमें यह पता है कि संवैधानिक लोकतंत्र में संसद की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि संसद विधि निर्माण करने वाली संस्था होती है और संसद में सरकार और विपक्ष दोनों का अपना अपना महत्व है। इसीलिए विधि निर्माण में संसदीय प्रक्रिया का पालन होना अनिवार्य है। वर्तमान में अगर हम शासकीय दल की बात करें तो संसद में उनका बहुमत है और दल को यह अधिकार है कि अपने चुनावी घोषणाओं को लागू करें। लेकिन यहां पर यह अच्छा होता कि प्रत्येक विधि के निर्माण की प्रक्रिया में शासक दल न केवल विपक्ष को अपने साथ रखती, बल्कि सेलेक्ट कमेटी के माध्यम से प्रत्येक विधि की जांच कराती, ताकि नागरिकों को भी इस बात की संतुष्टि होती कि विधि निर्माण की प्रक्रिया का पालन किया जा रहा है। और अगर प्रस्तावित विधेयक का दूरगामी प्रभाव अच्छा होगा तो फिर इसे सेलेक्ट कमेटी के विचार के लिए भेजे जाने में क्या दिक्कत है? वही हमें यह पता है कि सेलेक्ट कमेटी क्या करेगी। विधेयक के प्रत्येक बिंदु पर वह चर्चा करती है। इतना ही नहीं, सेलेक्ट कमेटी विशेषज्ञों से उस विधेयक के विभिन्न प्रभावों के संबंध में भी सलाह लेती है। तो अगर इतनी प्रक्रिया से कोई विधेयक अगर गुजरता है तो फिर इस विधेयक में त्रुटि होने की संभावना काफी कम होती है। और अंत में यह बात तो संसद पर निर्भर है कि वह सेलेक्ट कमेटी के सुझाव को स्वीकार करे या स्वीकार ना करे। और रही बात संसद द्वारा पारित कानून के प्रति न्यायपालिका की भावना की, तो सकारात्मक रूप में न्यायपालिका की भावना संसद द्वारा पारित कानून के प्रति सम्मानजनक होती है। इसे नकारात्मक रूप में आप नहीं लेंगे। इसका कारण देखिए क्या है। कारण यह है कि न्यायपालिका यह मानती है कि कानून संसदीय बुद्धिमत्ता का परिणाम है, क्योंकि विधि निर्माण में संवैधानिक परंपरा का पालन किया गया है। क्योंकि डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार संवैधानिक परंपरा का सम्मान और पालन ही संवैधानिक नैतिकता होती है। लेकिन मौजूदा राजनीतिक घटनाक्रमों पर अगर हम गौर करें तो ऐसा लगता है कि संवैधानिक नैतिकता में थोड़ी सी कमी हुई है। ऐसा इसलिए क्योंकि एक रिपोर्ट के अनुसार सेलेक्ट कमेटी को विधेयक भेजने की संख्या पर अगर हम गौर करें तो हम यह पाते हैं कि 15वीं लोकसभा में, मतलब कि 2009 से 14 में जितने भी बिल थे उसमें से 71% बिल सेलेक्ट कमेटी को भेजे गए थे। वहीं 16वीं लोकसभा मतलब 2014 से 19 में जितने भी बिल थे उसका मात्र 25% ही सेलेक्ट कमेटी को भेजा गया था।
अगर सत्रहवीं लोकसभा के हम प्रथम वर्ष की बात करें, मतलब 2019 की, तो मात्र 17 बिल को सेलेक्ट कमेटी के पास भेजा गया है और सत्रहवीं लोकसभा के दूसरे वर्ष यानी कि 2020 ईस्वी को एक भी बिल को सेलेक्ट कमेटी के पास नहीं भेजा गया है। तो अब हम बात करते हैं सुझाव की। सुझाव जो संबंधित है नए कानून के प्रभावी रूप से लागू होने से। नया कानून लागू किया जा सकता है, वह कैसे? या तो आगे की किसी तिथि में लागू कर दिया जाए या उसे क्रमिक रूप से लागू किया जाए। जैसे देखिए कि सर्वप्रथम जो कानून है उस कानून को चुने हुए राज्यों या जिलों में लागू किया जाए। ठीक वैसे ही जैसे एक कंपनी अपने उत्पाद को पूरे तौर पर बाजार में लॉन्च करने से पूर्व छोटे स्तर पर उसकी जांच करती है या उससे संबंधित पायलट प्रोजेक्ट चलाती है। अब इसका लाभ क्या होगा यह देखिए कि जिस कानून को चयनित राज्यों या जिलों में लागू किया गया है तो जो फीडबैक होगा उससे पता चलेगा कि नया कानून कितना लाभदायक है। साथ ही यह भी पता चलेगा कि नए कानून से संबंधित क्या-क्या कमियां हैं और अगर ये कमियां उजागर होंगी तो फिर इन कमियों को दूर कर फिर नए कानून को व्यापक तौर पर लागू किया जा सकता है। अगर यही काम जीएसटी के संदर्भ में किया जाता, मतलब अगर जीएसटी को ट्रायल बेसिस पर कुछ उत्पादों पर लागू किया जाता तो फिर तकनीकी कमियां उजागर होती और जीएसटी को देर से लागू करने का लाभ फिर देश को मिल जाता। ठीक यही काम नए कृषि कानून के लिए भी किया जा सकता है। वर्तमान में कृषकों का जो विरोध हो रहा है, यह विरोध सभी शासकीय दलों के लिए एक सीख है। सीख यह है कि अगर संवैधानिक परंपरा का पालन किया जाता है तो फिर इससे देश को भी लाभ होता है, साथ ही साथ संसद की गरिमा की भी रक्षा होती है। और नए विधेयक और कानून के संदर्भ में संसदीय प्रक्रिया और संसदीय परंपरा का पालन होना चाहिए, भले ही इसे लागू करने में या इसके प्रभावी होने में देर हो जाए। और अगर संसदीय प्रक्रिया और संसदीय परंपरा का पालन किया जाता है तो फिर यह प्रक्रिया न केवल नए कानून के सफल होने की गारंटी देगा, बल्कि भविष्य में इसके विरोध के संभावना को भी समाप्त कर देगा। अब हम देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न। प्रश्न है कि विधि निर्माण में संसदीय प्रक्रिया का पालन ही इसे व्यापक विरोध से बचा सकता है। कथन की समीक्षा करें। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे आलेख की ओर, जिसका शीर्षक है the insecure worker. और यह आलेख जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय विकास एवं रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस आलेख को भी विस्तार के साथ। इस आलेख का आधार क्या है? रोजगार की स्थायी प्रकृति। एक तरफ जहां सरकार इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण क्षेत्र में निवेशकों को आकर्षित करने का प्रयास कर रही है, वहीं दूसरी तरफ विस्ट्रॉन के आईफोन विनिर्माण फैक्ट्री में मजदूरों के द्वारा हिंसक कार्रवाई की गई और इस हिंसक घटना में शामिल जो मजदूर थे वे कॉन्ट्रैक्ट लेबर थे, जिसका कारण था कि मजदूरों को लंबे समय से उनकी मजदूरी का भुगतान नहीं किया गया था। जबकि विस्ट्रॉन का कहना है कि इन मजदूरों की मजदूरी उनके कॉन्ट्रैक्टर के अकाउंट में जमा कर दिया था। अब अगर रिपोर्ट की माने तो उसके अनुसार इस स्टाफिंग फर्म मतलब कॉन्ट्रैक्टर पर या तो जुर्माना लगाया जा सकता है या इसे ब्लैक लिस्ट किया जा सकता है। हमें यह पता है कि कॉन्ट्रैक्ट लेबर जिसे कंपनी मध्यस्थ या कॉन्ट्रैक्टर के माध्यम से काम पर रखती है, इन्हें मजदूरी कॉन्ट्रैक्टर के माध्यम से ही मिलती है। और एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्री 2017-18 के अनुसार जितनी भी रजिस्टर्ड फैक्ट्री है उसमें कॉन्ट्रैक्ट लेबर की संख्या कुल लेबर का 36.4% है और ये वैसे लेबर हैं जो सीधे तौर पर उत्पाद की प्रक्रिया से जुड़े हैं। कॉन्ट्रैक्ट लेबर का कार्य स्थायी मजदूरों के समान ही रहता है, परंतु इनकी मजदूरी स्थायी मजदूरों की तुलना में कम होती है। साथ ही साथ स्थायी मजदूरों की तुलना में इन्हें सीमित सामाजिक सुरक्षा मिलती है। कॉन्ट्रैक्ट मजदूर की इसी स्थिति को देखते हुए सरकार ने 2020 के कोड ऑन इंडस्ट्रियल रिलेशन में फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट को प्रस्तुत किया। अगर हम फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो इसके अंतर्गत कंपनी बिना मध्यस्थ मतलब बिना कॉन्ट्रैक्टर के मजदूरों को अपने यहां काम पर रख सकती है। फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट के अंतर्गत कॉन्ट्रैक्ट मजदूरों के कार्य की अवधि स्थायी मजदूरों के समान होती है। साथ ही साथ स्थायी मजदूरों के समान मजदूरी, भत्ते और अन्य सुविधाओं का उपभोग भी कॉन्ट्रैक्ट मजदूर करते हैं। परंतु फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट के अंतर्गत रखे गए मजदूरों को कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूअल नहीं होने पर उनको टर्मिनेशन नोटिस नहीं दिया जाता है और ना ही उनकी सेवा समाप्त होने पर उनको पेमेंट दी जाती है। इसके अलावा फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट के अंतर्गत जो मजदूर काम करते हैं उन्हें रिट्रेंचमेंट बेनिफिट भी नहीं मिलता है। रिट्रेंचमेंट बेनिफिट क्या होता है? यह एक भुगतान होता है जो कर्मचारियों को रोजगार छूटने के कारण हुए नुकसान की भरपाई के लिए दिया जाता है। अगर हम फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट की प्रकृति को देखें तो यह कंपनी को अपनी आवश्यकता अनुसार कार्य बल में वृद्धि की स्वतंत्रता देती है, परंतु इन सब के बावजूद अभी भी कंपनियां कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से ही मजदूरों को अपने यहां काम पर रख रही है। इसका क्या कारण है? तो कारण देखिए क्या है कि कोड ऑफ इंडस्ट्रियल रिलेशन में फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट के न्यूनतम और अधिकतम अवधि का जिक्र नहीं है। मतलब ये कि फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट के अंतर्गत जो मजदूरों को काम पर रखा जाता है तो उसकी न्यूनतम अवधि क्या होगी और उसकी अधिकतम अवधि क्या होगी, इसका जिक्र नहीं है। उसके अलावा फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट में कॉन्ट्रैक्ट के रिन्यू करने की संख्या का भी कोई जिक्र नहीं है। साथ ही साथ अगर कॉस्ट ऑफ हायरिंग की हम बात करें तो कॉन्ट्रैक्ट लेबर पर फिक्स टर्म वर्कर की तुलना में कॉस्ट ऑफ हायरिंग कम होता है। उसके अलावा फिक्स टर्म वर्कर की मजदूरी निश्चित होती है और उन्हें सामाजिक सुरक्षा देने की भी व्यवस्था कोड ऑफ इंडस्ट्रियल रिलेशन में की गई है। अब हम बात करते हैं फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट को प्रोत्साहन देने से संबंधित सुझावों पर। तो इसमें सबसे पहले तो यह करना चाहिए कि कॉन्ट्रैक्ट वर्कर के स्थान पर फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट को प्रोत्साहन देने के लिए सरकार कंपनी के कोर एक्टिविटीज में कॉन्ट्रैक्ट लेबर पर प्रतिबंध लगा दे। आखिर ये कोर एक्टिविटीज क्या होता है? इसके अंतर्गत प्रतिष्ठान या एस्टेब्लिशमेंट के उन कार्यों को शामिल किया जाता है जो अत्यंत आवश्यक होते हैं और उसमें सिक्योरिटी, कैटरिंग और सैनिटेशन नहीं आते हैं। तो मतलब यहां पर क्या है कि सरकार क्या करे कि कंपनी के कोर एक्टिविटीज में कॉन्ट्रैक्ट लेबर पर प्रतिबंध लगा दे और केवल सिक्योरिटी, कैटरिंग और सैनिटेशन में ही कॉन्ट्रैक्ट लेबर के प्रावधान को रखे। लेकिन हुआ ठीक इसके विपरीत ही। जैसे labour code on occupational safety and health ने यह अनुमति दी है कि एक शर्त के अंतर्गत जो कि निश्चित दिनों के लिए कोर एक्टिविटीज में तुरंत कार्य की मात्रा में बढ़ोतरी से संबंधित है, कॉन्ट्रैक्ट वर्कर को हायर करने की यह अनुमति देता है। और यह व्यवस्था मतलब labour code on occupational safety and health से संबंधित वाली व्यवस्था कॉन्ट्रैक्ट वर्कर के प्रयोग को बढ़ावा देती है। आगे देखिए कि सरकार ने प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स को प्रारंभ किया है, जिसका उद्देश्य घरेलू निर्माण को बढ़ावा देना, आयात पर निर्भरता को कम करना और रोजगार का सृजन करना है। इसके अंतर्गत 1.45 लाख करोड़ रुपीस की प्रोत्साहन राशि 10 क्षेत्रों को अगले 5 वर्ष में दी जाएगी और यह दी जाएगी उनके उत्पाद की बिक्री में वृद्धि के आधार पर। इसका अर्थ यहां पर यह है कि बेसिक ईयर से तुलना के आधार पर विनिर्माण से संबंधित कंपनी द्वारा प्रतिवर्ष, ध्यान दीजिएगा मैं क्या कर रहा हूं, प्रतिवर्ष जितने अतिरिक्त बिक्री की जाएगी उस अतिरिक्त बिक्री से संबंधित उत्पाद के निर्माण में लगने वाली लागत में सरकार अपना योगदान देगी। मान लीजिए कि अगर लागत 100 रुपए है तो फिर पीएलआई इस योजना के शर्त के अनुसार सरकार 10 रुपए, 20 रुपए, 30 रुपए कंपनी को भुगतान कर देगी। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम यहां प्रोत्साहन राशि प्रदर्शन आधारित है। तो सुझाव के रूप में यहां पर यह बात कही जा रही है कि इस प्रोत्साहन राशि को रोजगार सृजन के साथ जोड़ा जा सकता था।
मतलब यह कि यह जो रोजगार सृजन होगा वह किसके द्वारा होगा? सीधे कंपनी के द्वारा, ना कि कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा। अब आप यह कहेंगे कि पीएलआई का उद्देश्य भी रोजगार का सृजन करना है, बेशक है, लेकिन यहां यह बात ध्यान में रखने की है कि इसके अंतर्गत विनिर्माण क्षेत्र रोजगार की किस प्रकृति का सृजन करेगा। हमें पता है कि रोजगार की प्रकृति कॉन्ट्रैक्ट वाली होगी, जबकि अगर पीएलआई के अंतर्गत प्रोत्साहन राशि को औपचारिक, औपचारिक या स्थायी रोजगार सृजन से जोड़ दिया जाता तो इससे श्रम बाजार में गतिशीलता आती और अतिरिक्त औपचारिक रोजगार का सृजन होता। अब आगे देखिए, सरकार ने आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के अंतर्गत एम्प्लॉयर्स द्वारा प्रत्येक नए फॉर्मल वर्कर्स मतलब औपचारिक श्रमिकों के प्रोविडेंट फंड पर सब्सिडी दे रही है। हमें यह पता है कि औपचारिक रोजगार की प्रकृति के अंतर्गत कर्मचारी और कंपनी दोनों ईपीएफ में योगदान देते हैं। तो आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के अंतर्गत कंपनी के द्वारा दिए जाने वाले ईपीएफ वाले भाग में सरकार द्वारा मदद किए जाने की बात कही गई है। इसका मतलब है कि पूरा योगदान कंपनी को नहीं देना है, बल्कि उस योगदान में कंपनी की ओर से सरकार कंपनी की मदद करे। तो यहां पर यह हो सकता है कि आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना और प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को एक प्लेटफॉर्म पर लाया जाए ताकि विनिर्माण क्षेत्र में स्थायी रोजगार का सृजन हो। तो इस प्रकार इस आलेख में हमने कॉन्ट्रैक्ट लेबर क्या होता है इस पर हमने चर्चा की, साथ ही साथ हमने फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट की प्रकृति को भी जाना और देश में फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट को प्रोत्साहन देने के लिए क्या उपाय हो सकते हैं इस पर भी चर्चा की। अब इससे संबंधित यह प्रश्न है कि फिक्स्ड टर्म रोजगार क्या है या कॉन्ट्रैक्ट रोजगार से कैसे अलग है और रोजगार की स्थायी प्रकृति सृजन के उपाय बताएं। आज के इस वीडियो में हमने दो आर्टिकल पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.